अगर आपका इंस्टाग्राम का जो अकाउंट है वो डीएक्टिवेट हो चुका है तो आप अपने Instagram account को फिर से कैसे यूज़ कर पाओगे, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा। तो video बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंस्टाग्राम में ये बहुत बड़ा कॉमन प्रॉब्लम है। अगर आपका Instagram account deactivate नहीं है फिर भी आप देख लीजिए, क्योंकि हो सकता है कि फ्यूचर में आपको ये दिक्कत आ जाए, ठीक है। तो इंस्टाग्राम का जो अकाउंट है डीएक्टिवेट होने का बहुत सारा कारण होता है। इंस्टाग्राम का पॉलिसी वायलेशन करना, इंस्टाग्राम के अंदर कोई फेक अकाउंट या फिर स्कैम करना, किसी को गाली वाली देना, ऐसा बहुत सारा कारण होता है जिसकी वजह से अकाउंट जो है डीएक्टिवेट हो जाता है। फिर भी कोई बात नहीं, आप चाहे तो उनको कांटेक्ट कर सकते हो। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या कारण होता है, जान लीजिए इस चीज़ को, आप ऐसा मत करना। कभी कभी आप किसी को फॉलो वॉलो फॉलो मत मत करना, ठीक है। अगर फॉलो करना चाहते हो तो दस पंद्रह को कीजिए एक एक दिन में, उसमें कोई दिक्कत नहीं आता। लेकिन अगर आप कंटिन्यू फॉलो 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 करते रहते हैं या फिर वेबसाइट में किसी गूगल में जाके कंटिन्यू फॉलो फॉलो करते रहते हैं तो आपके अकाउंट में ये वाला दिक्कत आएगा, डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका अकाउंट अगर मान लीजिए डीएक्टिवेट हो चुका है तो आप इसको ठीक कैसे कर पाओगे, मैं आपको शॉर्टकट में जो है डायरेक्ट दिखा देता हूँ, मैं आपको टाइम नहीं लूँगा। आप मेरा यूट्यूब चैनल पे आएंगे ना तो डिस्क्रिप्शन आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको आना होगा, ठीक है। आने के बाद आपको ये वाला फॉर्म दिख जाएगा कि इंस्टाग्राम हेल्प फॉर्म बोलकर मैंने डाल के रखा है। मेरा यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाओगे, ठीक है, सब्सक्राइब जो बटन है ना उसके नीचे देखो एक त्रिकोण जैसा एक बटन दिखेगा, वहाँ पे क्लिक करो देखो फॉर्म खुल जाएगा, आपके सामने ये वाला आ जाएगा। आपको ये वाला फॉर्म को सबमिट कर देना है। लोग गलती करते हैं इसीलिए उनका अकाउंट एक्टिव नहीं होता है। तो मैं आपको जो भी बताऊंगा उस चीज़ को फॉलो कीजिएगा, काट के मत देखना और ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको बताऊंगा, इन्फॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले आप देखो यहाँ पे लिखा है कि my Instagram account has been deactivated, तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो, हो चुका है ना, तो इसको फॉलो करना है। यहाँ पे देखो निकल इच्छा है पूरा, is this account use for represent business product और सर्विस। आपका अकाउंट क्या होता है, नॉर्मल अकाउंट होता है तो प्रोडक्ट होगा या फिर बिजनेस होगा। तो आप यहाँ पे जो भी हिसाब से हो, अगर इनमें से है तो येस कीजिए, नहीं तो नो कीजिए। तो मेरा तो नॉर्मल अकाउंट है, मैं ऐसे ही फोटो डालता हूँ, कुछ एक्स्ट्रा नहीं, कुछ है नहीं, तो आपको ऐसे ही नो कर देना है। बिजनेस बिजनेस है तो वो येस कर दीजिएगा। यहाँ पे देखो आपका फुल नेम डालना है, यहाँ पे देखो लिखा है फुल नेम। फुल नेम का मतलब होता है कि आपके इंस्टाग्राम में जो नाम था ना वो कौन सा नाम था। यहाँ पे आपका खुद का नाम नहीं पूछ रहा है ये लोग, ठीक है। यहाँ पे कुछ लोग अपना खुद का नाम डाल देते हैं, ऐसा नहीं करना है। आपका इंस्टाग्राम के अंदर आप जो है वो डाल देना है। जैसे लड़कियाँ जो होते हैं खास करके अपना इंस्टाग्राम के अंदर डाल देते हैं कि प्रिंसेस, रानी, अ, कुछ भी ऐसे डाल देते हैं कि डिम्पल पिम्पल ऐसे कुछ डाल देते हैं, क्यूट ब्यूटीफाई या कुछ डाल देते हैं ना। तो आपका जो इंस्टाग्राम का नाम है वो आपको यहाँ पे डालना है। अगर आपका खुद का नाम आप यूज़ कर रहे थे तो अच्छी बात है, वो डाल दीजिएगा। सेकंड वाला, जैसे मैं यहाँ पे अपना खुद का नाम डाल देता हूँ, ठीक है। सेकंड वाला जो आपको आ रहा है यहाँ पे वो आपको डालना है कि आपके यूज़र नेम। यूज़र नेम आपको वही डालना है जो आपके इंस्टाग्राम डीएक्टिवेट हो चुका है ना, उसी का ही यहाँ पे डालना है। मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ, अगर आप यहाँ पे इंस्टाग्राम के बारे में गलती करोगे और या फिर आप भूल गए तो अपने दोस्त वोस्त से पूछ लीजिएगा कि यूज़र नेम क्या था, किस टाइप से सर्च करते थे, तो वो आप इसको डाल सकते हो। तो मेरे इंस्टाग्राम के अंदर जो है नाम मैं वही डाल देता हूँ जो भी आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये मेरा ओरिजिनल यूज़र नाम है, ठीक है। इंस्टाग्राम पे आप रियल Totan Ghosh सर्च करेंगे तो मेरा ही अकाउंट आएगा।
यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इंस्टाग्राम पे ऐसा जो यूज़र आईडी है वो बड़ा अक्षर डालेंगे तो गलती होगा, नहीं होगा। और दूसरा, अगर आपका इंस्टाग्राम में कोई भी नंबर नंबर होता है कि जैसे मान लीजिए जीरो वन टू फोर ऐसा कुछ भी होता है, नंबर वंबर होता है ना, तो आप वही डालिएगा अगर आपके अकाउंट में था। अगर नहीं डालोगे, गलती करोगे तो आपका अकाउंट आपको नहीं मिलेगा, प्रॉब्लम होता है, उन लोगों को सर्च करने में दिक्कत आता है, ठीक है। ये तीसरा है यहाँ पे ईमेल एड्रेस। ईमेल एड्रेस अगर आपको लगता है कि नहीं भाई हमने कभी ईमेल एड्रेस डाला नहीं है, हमने कभी यूज़ नहीं किया है, तो ये गलत है। आपके इंस्टाग्राम में जा तो आपको पता नहीं होगा, भूल गए होंगे या फिर आपने कभी देखा नहीं होगा। आप अपना मोबाइल को थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, गूगल में जाके आपका गूगल का जो जीमेल आईडी है वो साइन इन है, वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हो, ठीक है। चेक कर लीजिएगा, वही जीमेल एड्रेस यहाँ पे डालना है। तो यहाँ पे मैं वही जीमेल एड्रेस डाल देता हूँ जैसे मैंने ऑफिशियल यूज़ किया था, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया। और नीचे आपको अपना कंट्री डालना है, आप कहाँ पे रहते हो, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, जहाँ पर भी रहते हो उस हिसाब से डाल दीजिएगा। तो मैं तो इंडिया में हूँ, इंडिया में डाल देंगे और यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है, ठीक है। हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thanks for watching.